अब ये जांच का विषय है कि ये मोशन कैसे साइन हुआ और राघव चड्ढा जी ने इसको मूव किया। मान्यवर, इनका सिग्नेचर किसने किया है, ये जांच का विषय है। मान्यवर, ऐसे नहीं चलता। मान्यवर, अब ये मामला सिर्फ दिल्ली सरकार में फर्जीपने का नहीं है, ये सदन के अंदर फर्जीपने का मामला।
राज्यसभा में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के इस बयान पर चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। इसमें कितना सच है या झूठ, इसे लेकर राजनीतिक गलियारों में सवाल पूछे जा रहे हैं। आखिर पूरा मामला क्या है और आप सांसद राघव चड्ढा पर फर्जीवाड़े के आरोप क्यों लगे, इस वीडियो में समझते हैं। दरअसल राज्यसभा में दिल्ली सेवा बिल पर चर्चा हो रही थी। बिल की डिटेल में चर्चा हो सके इसके लिए सेलेक्ट कमेटी के लिए सांसदों के नाम लिए गए, लेकिन सभापति द्वारा पूछे जाने पर कुछ सांसदों ने इसमें अपनी असहमति जताई, जिसके बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने राघव चड्ढा पर इन सांसदों के फर्जी हस्ताक्षर और राज्यसभा में फर्जीवाड़ा करने का आरोप लगा दिया।
दोनों सम्मानीय सदस्य कह रहे हैं कि इन्होंने ये मोशन को साइन नहीं किया। अब ये जांच का विषय है कि ये मोशन कैसे साइन हुआ और राघव चड्ढा जी ने इसको मूव किया है। मान्यवर, इनका सिग्नेचर किसने किया है, ये जांच का विषय है। मान्यवर, ऐसे नहीं चलता। मान्यवर, अब ये मामला सिर्फ दिल्ली सरकार में फर्जीपने का नहीं है, ये सदन के अंदर फर्जीपने का मामला है। मान्यवर, ऐसा कैसे चलता है? मान्यवर, मेरा आपसे मेरा आपसे निवेदन है मेरा आपसे निवेदन है कि दोनों सदस्यों का स्टेटमेंट रिकॉर्ड पर लिया जाए अभी और बाद में इसकी जांच की जाए कि ये कैसे हुआ। मान्यवर, ये पांचों सदस्यों का नाम आसन की ओर से उद्घोषित किया जाए या उनको बोलने की मंजूरी दी जाए और इसका रिकॉर्ड बनाकर, ये प्रिविलेज का मामला है मान्यवर, इसको प्रिविलेज कमेटी में भेजा जाए। हम तो यहाँ चर्चा कर रहे थे फर्जीवाड़ा दिल्ली सरकार में चल रहा है, ये सदन की कार्यवाही में फर्जीवाड़ा।
शाह के इन आरोपों का जवाब राघव चड्ढा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिया। उन्होंने कहा कि बीजेपी संसद में सरेआम झूठ फैला रही है। संसद प्रणाली के नियमों में ऐसा कोई नियम नहीं है कि किसी के हस्ताक्षर अनिवार्य हो। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जब किसी कागज पर हस्ताक्षर ही नहीं किए गए तो फर्जीवाड़ा कहाँ हुआ।
जब कोई हस्ताक्षर जमा किया ही नहीं तो ये फर्जी साइन का जो एक अफवाह फैलाई जा रही है, ये सरासर गलत, झूठ और बेबुनियाद है। और ये मैं कानून की पोजीशन के हिसाब से बता रहा हूं। और मैं आज इस मंच से बीजेपी के नेताओं को चुनौती देता हूं कि वो कागज लेकर आए मेरे सामने, show me that piece of paper जिसपे ये दस्तखत है। जब कोई दस्तखत है ही नहीं, जब सिग्नेचर होता ही नहीं, तो फर्जी सिग्नेचर की बात कहां से आ गई? मैं चुनौती देता हूं आज बीजेपी को, आप तो इतनी बड़ी पार्टी है, इतनी शक्तिशाली, इतनी ताकतवर सरकार है आपकी, वो कागज दिखाओ मुझे जहां पर हस्ताक्षर है। चुनौती देता हूं मैं आपको।
बहरहाल मामला प्रिविलेज कमेटी के पास है। अब देखना यह होगा कि क्या राहुल गांधी की तरह राघव चड्ढा की भी संसद सदस्यता चली जाएगी या बरकरार रहती है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news चौबीस।